हलो दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में मेरा नाम है आरेन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आरेन हेल्फंट्रिक्स दोस्तों यह वीडियो है कानपूर सेंट्रल रेलवे स्टेशन जो की यूपी के अंदर आता है और काफी फेमस रेलवे और शेंट्रल है कानपूर सेंट्रल और यहां पर लगबग इस रूट से गुजरने वाली सारी गारियां जो है सारी ट्रेन यहां पे होल्ड करती है 5 या 10 मिनट के लिए और यहां पे इंजन भी चेंज किया जाता है रूट चेंज किया जाता है और लगभग यहां पे 8 से 10 प्लेटफॉर्म है और जैसा कि देख सकते हैं यह चार नमबर प्लेटफॉर्म पर जो है जारत एक्सप्रेस लगी है और यह सामने की तरफ जो है लोकल ट्रेन है और यह चार नमबर का प्लेटफॉर्म है और आगे की तरफ देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर भी जो है अभी काम चल रहा है प्लेटफॉर्म का और यह देखे कानपूर शेंट्रल और तो यहाँ पर काफी ट्रेने जो है वो बनती भी है निकलती भी है यहाँ से बन के और काफी प्रचलिक्त रेलवे स्टेशन है यह यूपी का कानपूर और यह शीडी जो की फ्लाइओवर आप इससे एक स्टेशन मतलब प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जा सकते हैं और इस तरफ जैसे कि मैंने बताया था कि काम चल रहा है अभी तो यहां पर देखा जा सकता है कि प्लेटफॉर्म का जो है काम चल रहा है इस तरफ एंड की तरफ जो है और और यह इस्टेशन को और काफी लंबा बनाया जा रहा है जैसा कि देख सकते हैं इस्क्रीन में और यहां पर जियारत एक्स्पेस लगी है जो की राजेंदर नगर टर्मिनल पतना बिहार से चलके अजमेर राजस्तान के लिए जाती है और यहां पर इसका दस मिनट का होल्ड है और यह आगे की तरफ इस्टेशन के बाहर का नजारा है देखा जा सकता है देख सकते हैं कानपूर्ट सेंट्रल यूपी का और काफी सारे य अलग अलग जगों के लिए अलग अलग राज्यों के लिए जो है गारिया निकलती है और यह उपर फ्राइवर है जिससे कानपूर्ट सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नजारा और यह पानी का टंकी कानपूर का और इस तरफ सामने की तरफ देख सकते हैं इंडियन पेट्रल पम्प भी बनाया गया है पेट्रल स्टोरेज